दीपावली की सफाई में धनतेरस से पहले घर से अवश्य निकाल फेंके यह चीज, वरना घर में होगा गरीबी और दरिद्रता का वास। maa laxmi नहीं करेंगे घर में प्रवेश, साल भर रहेगी धन की कमी। ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, खुशियों और रोशनी का त्योहार दीपावली कार्तिक मास की अमावस्या के दिन मनाया जाता है। इस बार यह पर्व 4 नवंबर दिन गुरुवार को है। इस दिन maa laxmi का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। माना जाता है दीपावली पर maa laxmi
अपने भक्तों को आशीर्वाद देने उनके घर आती हैं। लेकिन अगर आपके घर में दीपावली के दौरान यह अशुभ वस्तुएं होंगी तो maa laxmi आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएंगी और आपको साल भर धन की कमी बनी रहेगी। इसलिए घर में बरकत हो और maa laxmi का घर में वास हो, इसलिए आप सभी दीपावली से पहले, धनतेरस से पहले ही अपने घर से यह चीज अवश्य ही निकाल फेंकें, जिससे आपके घर में maa laxmi का वास हो और साल भर धन की कमी ना हो। दोस्तों, दीपावली का पर्व पूरे 5 दिन का होता है। यह पर्व कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी से कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि तक होता है। कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को धनतेरस का पर्व मनाया जाता है।
दोस्तों, इस बार धनतेरस का पावन पर्व 2 नवंबर दिन मंगलवार को है। धनतेरस का पूजन प्रदोष काल में किया जाता है और इस बार पूजन का शुभ मुहूर्त 2 नवंबर की शाम छह बजकर अट्ठारह मिनट से रात आठ बजकर ग्यारह मिनट तक का है। इस बार धनतेरस पर खरीदारी सुबह ग्यारह बजकर इकतीस मिनट से की जाएगी। इस बार धनतेरस पर त्रिपुष्कर योग होने से यह और भी खास हो गया।
शास्त्रों में बताया गया है, जिस घर में गंदगी होती है उस जगह maa laxmi प्रवेश नहीं करती और उस घर में दरिद्रता का वास होता है। इसलिए अपने घर से दरिद्रता और गरीबी को दूर करने के लिए, सुख समृद्धि की कामना के लिए, maa laxmi को अपने घर आमंत्रित करने के लिए हम सभी धनतेरस से पहले ही अपने घर की सफाई कर लेते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कुछ पुरानी चीजों को हम घर से निकालने की जगह उन्हें दोबारा घर में ही संभाल कर रख लेते हैं, जिससे घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। जिस जगह नकारात्मक ऊर्जा होती है उस घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, गरीबी आती है, आलस रहता है, बीमारी रहती है और ऐसे घर में maa laxmi जी प्रवेश नहीं करती। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके घर में maa laxmi जी का वास हो, घर से गरीबी और दरिद्रता दूर हो जाए, घर में कभी भी पैसों की कमी ना रहे, तो आप धनतेरस से पहले इन चीजों को अपने घर से अवश्य ही बाहर निकाल दें। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि क्या है वह चीजें।
दोस्तों, सबसे पहली चीज है बेकार घड़ी। कई बार हम सभी घड़ी खरीदते हैं और घड़ी खराब होने के बावजूद भी उसकी सुंदरता की वजह से उसे अपने घर में रखे रहते हैं, लेकिन अगर आप भी ऐसा करते हैं तो ऐसा भूल कर भी ना करें। आपके घर में भी कोई बंद घड़ी हो, चाहे वह दीवार की घड़ी हो या हाथ की घड़ी हो, उसे या तो धनतेरस से पहले ही ठीक करा लें या फिर उसे अपने घर से बाहर निकाल फेंकें, क्योंकि घड़ी आपकी प्रगति का प्रतीक होती है। ऐसे में बंद घड़ी निश्चित रूप से आपकी उन्नति में बाधक है। इसलिए घर में बरकत और उन्नति के लिए आप इस दिवाली से पहले ही बंद घड़ी को अपने घर से निकाल फेंकें। दोस्तों, दूसरी चीज है जूते चप्पल। हम सभी कई सारे जूते चप्पल खरीदते हैं और कई जूते चप्पल तो ऐसे होते हैं जो फट जाते हैं, पुराने हो जाते हैं, लेकिन फिर भी हम उनको अपने घर से बाहर नहीं फेंकते और उन्हें अपने घर में ही एक कोने में कबाड़े की तरह संभाल कर रख लेते हैं। अगर आपके घर भी ऐसे पुराने जूते चप्पल हैं तो उन्हें आप दीपावली के त्योहार से पहले सफाई करते समय अपने घर से बाहर निकालना ना भूलें, जिनका आप प्रयोग नहीं करते। फटे पुराने जूते चप्पल घर में नकारात्मकता और दुर्भाग्य को लाते हैं। दोस्तों, तीसरी चीज है बर्तन। हमारे घर में मंदिर के बाद सबसे प्रमुख स्थान होता है रसोई का। रसोई को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। रसोई में कभी भी कबाड़े इकट्ठे नहीं करने चाहिए। खासकर रसोई में कभी भी टूटे हुए बर्तन नहीं रखने चाहिए। टूटे हुए बर्तनों में कभी भी भोजन भी नहीं करना चाहिए। बर्तन टूट गए हों या फिर चटक गए हों, अगर आपके घर में ऐसे बर्तन हैं तो आप इन्हें दिवाली से पहले घर से बाहर निकाल फेंकें, क्योंकि टूटे हुए बर्तन, चटके हुए बर्तन घर में लड़ाई झगड़े के कारण बनते हैं और जिस घर में लड़ाई झगड़ा होता है वहां maa laxmi प्रवेश नहीं करती। दोस्तों, चौथी चीज है खंडित मूर्तियां। कभी भूल कर भी किसी देवी देवता की खंडित मूर्ति या तस्वीर की पूजा नहीं करनी चाहिए। ना ही टूटी मूर्तियां और फटी हुई भगवान जी की फोटो को घर में रखें। शास्त्रों में बताया गया है कि भगवान जी की जो मूर्ति या तस्वीर खंडित हो जाती है उसमें से भगवान जी का रूप निकल जाता है और वह केवल मूर्ति रह जाती है। ऐसी मूर्ति की पूजा करने से दोष लगता है। अगर आपके घर भी ऐसी भगवान जी की कोई मूर्ति या तस्वीर हो तो उसे तुरंत ही आप अपने घर से निकाल दें। और अधिकतर लोग दीपावली पर लक्ष्मी गणेश जी की मिट्टी की नई मूर्तियां लेकर आते हैं, लेकिन जो पुरानी मूर्तियां हैं उन्हें विसर्जित करने के स्थान पर अपने घर पर ही संभाल कर रख देते हैं। अगर आपने भी ऐसा कर रखा है तो भगवान जी के उन सभी मूर्तियों को आप इस दीपावली से पहले ही अपने घर से बाहर निकाल दें।
आप भगवान जी की इन तस्वीर या मूर्तियों को या तो शुद्ध बहते हुए जल में विसर्जित कर आए या फिर किसी पवित्र स्थान पर रख आए। माना जाता है घर में अगर खंडित मूर्तियां या तस्वीर हो तो इससे घर में दुर्भाग्य आता है और दोष लगता है और जीवन में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही दीपावली की पूजा में मंदिर की अच्छे से सफाई करके ही पूजा करें, तभी देवी लक्ष्मी की असीम कृपा आपको मिल पाएगी। दोस्तों, अगली चीज है खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान। अक्सर लोग टीवी, सीडी प्लेयर, फ्रिज आदि खराब होने के बाद भी उसे अपने घर से बाहर नहीं फेंकते, वे उसे घर के किसी कोने में रख देते हैं। मगर वास्तु के अनुसार इसे अशुभ माना जाता है। इससे परिवार के सदस्यों की सेहत पर बुरा असर होता है। साथ ही जीवन में तरक्की के रास्तों में भी रुकावटों का सामना करना पड़ता है। आपके घर में भी कोई भी छोटा बड़ा खराब इलेक्ट्रॉनिक कोई भी सामान हो तो या तो उसे दीपावली से पहले आप सही करा लें या फिर उसे घर से निकाल फेंकें। दोस्तों, अगली चीज है टूटा हुआ फर्नीचर। अगर आपके घर में कोई फर्नीचर टूट गया है तो उसकी दीपावली से पहले मरम्मत करा लें। अगर ठीक नहीं हो सकता तो उसे घर से बाहर निकाल दें। वैवाहिक जीवन की सुख शांति के लिए जरूरी है कि पति पत्नी का पलंग टूटा हुआ बिल्कुल ना हो। यदि पलंग ठीक नहीं है तो पति पत्नी के वैवाहिक जीवन में परेशानियां आने की आशंका बढ़ जाती है। इसलिए इस दिवाली से पहले आप अपने घर के फर्नीचर को ठीक करा लें। अगर ठीक नहीं हो सकता तो उसे अवश्य ही घर से निकाल फेंकें, नहीं तो पारिवारिक जीवन में कलह और अशांति बनी रहती है और जहां अशांति और कलह होती है वहां maa laxmi का वास नहीं होता। दोस्तों, अगली चीज है छत पर पड़ा पुराना बेकार सामान। अक्सर लोग घर का पुराना व बेकार सामान कबाड़ा अपने घर की छत पर इकट्ठा कर देते हैं। इससे दोष पैदा होता है। इससे बचने के लिए घर के साथ ही छत की भी सफाई करें। छत पर जो भी कबाड़ा इकट्ठा हो गया है उसे दिवाली से पहले ही आप अपने घर से बाहर निकाल दें। दीपावली पर पितरों के निमित्त भी दिए जलाए जाते हैं और वह दिए छत पर जलाए जाते हैं। अगर छत पर गंदगी रहेगी तो आपको पितरों का आशीर्वाद प्राप्त नहीं होगा और इससे maa laxmi भी आपसे रुष्ट हो जाएंगी। दोस्तों, अगली चीज है टूटा हुआ शीशा या कांच। घर पर कोई भी खिड़की, दरवाजे या ड्रेसिंग टेबल का शीशा टूट गया है या आप कोई ड्रेस पहनते हैं उसमें शीशा लगा हुआ है और वह शीशा अगर टूट गया है तो उस टूटते हुए शीशे को आप तुरंत ही घर से बाहर निकाल फेंकें।
उस जगह नया शीशा लगवा लें। नया नहीं लगवा सकते तो कम से कम टूटे हुए शीशे को तो आप निकाल कर बाहर फेंक दें। टूटे हुए शीशे या कांच को घर में रखने से दोष उत्पन्न होता है। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा सक्रिय होती है और परिवार के सदस्यों को मानसिक तनाव का सामना करना पड़ता है। Last but not the least, आखिरी चीज है तस्वीर। दोस्तों, अधिकतर आपने देखा होगा कि लोग अपने घरों में ताजमहल की, कांटेदार पौधों की, समाधि की, नाव या जहाज, फव्वारों की, जंगली जानवरों की, कबूतर, बाघ, कौवा, गरुड़, उल्लू, भालू, सियार इत्यादि जानवरों की तस्वीरें लगाते हैं। महाभारत के युद्ध की तस्वीर भी आपने कई लोगों के घरों पर देखी होगी। अगर ऐसी कोई भी तस्वीर आपके घर में है तो आप उसे तुरंत ही दीपावली से पहले घर से बाहर अवश्य ही निकाल फेंकें। ऐसी तस्वीर घर में नकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाती है। ऐसी तस्वीरों को देखने से नकारात्मक भावनाओं का विकास होता है, जिसके चलते हमारे जीवन में अच्छी घटनाएं घटना बंद हो जाती हैं। इन तस्वीरों के अलावा अधिकतर लोग अपने फैमिली मेंबरों की तस्वीर पूरे घर में लगाते हैं, लेकिन अगर कुछ तस्वीर टूट जाए तो उन्हें आप तुरंत ही उस तस्वीर के फ्रेम को बदल दें और नए फ्रेम में तस्वीर को लगा दें। अगर आप ऐसी टूटी हुई तस्वीर को अपने घर में लगाएंगे तो यह तस्वीर जिस भी व्यक्ति की है उसकी सेहत पर बुरा असर पड़ेगा। इसलिए आप ऐसी टूटी हुई तस्वीर को जल्द ही अपने घर से बाहर निकाल फेंकें। दीपावली से पहले ही मां लक्ष्मी के स्वागत के लिए अपने घर की अच्छी तरह से सफाई करें। घर में जितनी भी मकड़ी के जाले हों उन्हें बिल्कुल हटा दें। घर में जो भी टूटी फूटी चीज है उसे घर से हटा दें और घर को साफ सुथरा रखें। घर के मुख्य दरवाजे पर मां लक्ष्मी के स्वागत के लिए रंगोली बनाएं, तोरण लगाएं और दिए जलाकर माता रानी का स्वागत करें। ऐसा करने से घर में मां लक्ष्मी का प्रवेश होता है और घर में साल भर धन की कमी नहीं रहती। घर में सकारात्मक ऊर्जा का आपसी प्रेम बढ़ता है। गरीबी, दरिद्रता और बीमारियों का मां लक्ष्मी की कृपा से नाश हो जाता है। दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.